अगर आपकी नींद सुबह चार से पाँच के बीच खुलती है तो आप इस वीडियो को जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। प्राचीन काल से ही ऋषि मुनि ध्यान और पूजा के लिए ब्रह्म मुहूर्त पर जागते थे। प्राचीन ग्रंथों के अनुसार ब्रह्म मुहूर्त सूर्योदय से पहले का समय होता है और इसे बहुत ही शुभ और लाभदायक माना जाता है। इस समय पर जागना बड़ा ही शुभ माना जाता है। माना जाता है कि इस समय पृथ्वी पर अलौकिक शक्तियां विचरण करती है। अगर आप भी ब्रह्म मुहूर्त पर जागते हैं या हर रोज इस समय पर आपकी नींद खुलती है तो ये एक अलौकिक संकेत है। आज हम आपको ऐसे ही कुछ संकेतों के बारे में बताने जा रहे हैं, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आपने कभी सोचा है कि ऋषियों ने, तपस्वियों ने तथा देवताओं ने, यहाँ तक कि आज के वैज्ञानिक भी ब्रह्म मुहूर्त पर जागने की सलाह देते हैं। आखिर ऐसा क्यों? इस समय पर ऐसा क्या होता है जो मनुष्य के जीवन पर ऐसा गहरा असर डालता है? आइए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सकें। साथ ही वीडियो को लाइक करें क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। दोस्तों, अगर आपकी भी नींद सुबह चार से पाँच के बीच में खुलती है तो ये आपके आने वाले भविष्य के बारे में कुछ संकेत दे रही है। आपके जीवन में कोई बड़ा बदलाव होने वाला है, इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। सूर्योदय से पहले जागने वाले व्यक्ति के कुछ संकेतों के बारे में शास्त्रों में बताया गया है। अगर आप भी सूर्योदय से पहले जागते हैं तो आप एक अनुशासन प्रिय व्यक्ति हैं। आप सदैव निरोगी जीवन जीते हैं। आप स्वभाव से शांत और ईमानदार व्यक्ति हैं। हर कार्य को पूरी लगन और ध्यान के साथ करने वाले व्यक्ति है। आप कपट और द्वेष से रहित और ऐसा करने वाले लोग आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आते। आप बहुत ही बुद्धिमान और सकारात्मक व्यक्ति है और इसी कारण लोग आपका बड़ा ही सम्मान करते हैं। आप कभी किसी का दिल जानबूझकर दुखाने का प्रयास नहीं करते और दूसरों से कड़वी वाणी नहीं बोलते और कमजोरों से घृणा नहीं करते।
आप हर काम को नियमित रूप से ही करते हैं। मुश्किल परिस्थितियों में आप अपनों का साथ नहीं छोड़ते। आप एक भावुक व्यक्ति है और अपने माँ-बाप का सम्मान करने वाले हैं। आपका जीवन साथी चरित्रवान है और वह आप पर विश्वास से प्रेम करता है। अगर आपके अंदर भी ये गुण है तो इसका कारण है आपकी ब्रह्म मुहूर्त पर नींद खुलना। आपके ऐसे स्वभाव का कारण है आप पर उन अलौकिक शक्तियों का प्रभाव है। माना जाता है कि सूर्योदय से पहले जागकर जो लोग अपने कार्य को शुरुआत करते हैं, उस काम में सफलता मिलने की संभावना बहुत ही ज्यादा होती है। जो महिलाएं सूर्योदय से पहले जागकर घर का आंगन साफ करती है, ऐसे घर में मां लक्ष्मी का सदैव निवास होता है। ऐसे घर में कभी दुख नहीं आता और सुख समृद्धि आती है। सूर्योदय से पहले जागने वाले व्यक्ति अनजाने में ही भगवान सूर्यदेव की विशेष कृपा के अधिकारी बन जाते हैं। सूर्योदय की पहली किरण जिस मनुष्य पर पड़ती है, उसके भाग्य का उदय होता है। वेदों में सूर्य के किरणों को कामधेनु माता के दूत के समान बताया गया है। जिस तरह कामधेनु गाय भक्तों के सभी मनोकामनाओं की पूर्ति करती है, उसी तरह सूर्य की प्रातःकाल की किरणें मनुष्य को सकारात्मकता से भर देती है। ऐसे लोगों पर शनिदेव की भी कृपा होती है और यही कारण है कि इन्हें गुस्सा भी आता है, परंतु ये अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना धीरे-धीरे सीख जाते हैं। अगर आपकी भी नींद सुबह जल्दी खुलती है तो इसका अर्थ यह भी है कि आपके जीवन में बड़ा बदलाव होने वाला है। ये अलौकिक शक्तियां आपको संकेत दे रही है कि अब आपके बुरे दिन समाप्त होने वाले हैं, आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है, आपकी आर्थिक स्थिति अब सुधरने वाली है, आपके जीवन के सभी कष्टों का अब अंत होने वाला है। इसके उलट अगर आप चाह कर भी सुबह उठ नहीं पाते हैं तो यह अच्छा संकेत माना नहीं जाता। जिस घर की महिलाएं सुबह जल्दी नहीं जागती, उस घर में दरिद्रता छाई रहती है। ऐसे घर में देवी लक्ष्मी कभी प्रवेश नहीं करती। तो दोस्तों, क्या आपकी भी नींद सुबह खुलती है? तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। इसी तरह की जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।